परवास एकलोते ऐसे एक्टर जिन्होंने अपने आपको हमेशा कॉंट्रवर्सी से दूर रखा है पहुत सारे रिपोर्टर्स कोसिस करते कि परवास कुछ बोलते तो मजा ही आ जाए लेकिन परवास हमेशा बोलते हैं कि भाई नो कोमेंस क्योंकि बोलिवुड में भी इक्विली ही काम कर रहे हैं जितना कि वो तेलकु मूवीज में कर रहे हैं लेकिन पहली बार उनका फूटा है घुसा और वह भी बहुत जोरों से और उनके घुसे के सिकार हुए ओम रावत एंड सैफली खान अब आप कहेंगे कि कि बार के सबसे बड़े सबसे मानेनी सदेश्य थे क्योंकि 2012 में इनके पिताजी की मौत हो गई ते उसके बाद किसन राजुजी ने ही परभास को यहां तक लाने की इतनी महनत करी है नाव इनको भाई वहां भी रहना है घर पे और ओम रावती स्कॉलिंग कि यहां पर इव कि जब फर्स ताइम परभास आये थे इवेंट्स को लेकर उस वक्त सैफली कान अविलेबल नहीं थे तो इवेंट कैंसिल किया गया जब दुबारा जाकर आये तो ओम रावत पोस नोट रेड़ी विद द इवेंट वो फिर गए तीसरी बात अगेन दसेम प्रोब्लम सैफल अपरिकान और ओम रावत दोनों के पास टाइम नहीं क्योंकि भाई इवेंट्स के बीच में फसे हुए हैं और परभास इस सिचुएशन में अपने घर से भार रह रहे हैं जिस टू गाइस अर नोट हविंग टाइम तो मैने इवेंट जिस चक्कर में उन्होंने सुना दी ह अपर आपको परभास देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि भाई उन्होंने जितना टाइम देना था उन्होंने दे दिया है अब देखते हैं अकेले सेफली खान और कितना परमोशन कर पाते हैं कोन-कोन आदि पर उसके लिए बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिड है एन परभास के साथ है कि भाई हां आज आता है गुस्ता कोमेंसी बात है नहीं है प्रमोशन के लिए टाइम तो नहीं है जल्दी से कोमेंट करके पताएं सब्सक्राइब कर लीजेगा बागे के डेटेल् इसे मिलीनितों पाई